आज के सेशन को शुरू करेंगे एक हल्के फुल्के मूड के साथ। एक कमेंट आया था मेरे पास कुछ दिन पहले, किसी बच्ची का था, किसी लेडी का, कि सर मेरा पेपर है फला वाला, डेढ़ दो महीने बाद, descriptive उसमें आने वाला है, लेकिन लिखते वक्त मेरे हाथ कांपते हैं, सर मैं क्या करूँ? तब तो मैंने मजाक में लिख दिया था कि हाथ कांपते हैं तो डॉक्टर को दिखाओ, जवानी में हाथ कांपना अच्छी चीज़ नहीं है, लेकिन बात मजाक की नहीं है। ये समस्या उस लड़की की नहीं है, बहुत सारे लोगों की है, आप में और मेरे में से ही। और ये समस्या हाथ कांपने की नहीं है, आत्मविश्वास के कांपने की है, अंदर डर बैठा होने की है। तो सबसे पहली चीज़ दिमाग से निकाल दो, इंग्लिश राइटिंग एक कला है। कला उनके लिए है जिनको चेतन भगत बनना है, सलमान रुश्दी बनना है। हमें राइटर नहीं बनना है, हमें तो अपने एग्जाम में इतना अच्छे से लिख करके आना है कि एग्जामिनर खुश होके अच्छे मार्क्स दे दे। समझ गए? चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को इसी समस्या के साथ। मेरा नाम है अमन बहल, बाय प्रोफेशन एक गवर्नमेंट ऑफिसर हूँ। इन क्लासेस के जरिए आपको सिखाता हूँ इंग्लिश का सेशन कैसे फेस करोगे किसी भी एग्जाम को आप इंडिया के दे रहे हो। दैनिक जागरण आपके सामने खुला हुआ है, इसकी न्यूज़ उठा लेते हैं अपने। कौन सी वाली? ये पेट्रोल डीजल पर टैक्स कटौती का राजस्व पर नहीं दिखेगा असर। स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस को फॉलो करते हुए इस आर्टिकल को लिखने की कला मैं आपको इंग्लिश में सिखाता हूँ। ना मुझे लाइक चाहिए, ना मुझे आज शेयर चाहिए। एक पेन और पेपर हाथ में ले लो और साथ साथ में जो मैं कर रहा हूँ कोशिश करते जाओ करने की, बहुत आसान हो जाएगा वीडियो के लास्ट तक। शुरू करें? चलो, यहाँ पे ऊपर हिंदी लिखी हुई है, नीचे लिखी हुई है एसएमएस वाली हिंदी जो नॉर्दर्न इंडिया से नहीं है, है ना। कह रहा सरकार का यह दावा है कि पेट्रोल डीजल पर केंद्र सरकार के द्वारा लगाए जाने वाला एक्साइज टैक्स और स्टेट्स और यूटीज़ के द्वारा लगाए जाने वाला वैट में कटौती सरकार के खजाने पे कोई बुरा असर नहीं डालने वाली है। बिल्कुल नॉर्मल सा सेंटेंस है, बहुत बार आपने देखा होगा। सेंटेंस को लिखने का एक ही तरीका है, मुझे ये बता दो किस इंसान या किसी चीज़ ने किस काम को किया। काम को पकड़ लो और काम को करने वाले को पकड़ लो, या जिसके ऊपर काम हुआ है उसको पकड़ लो। देखो पहला काम है सरकार का दावा है, दावा है, दावा है, समझ गए ना, दावा काम करने वाला और है उसकी वाह। दूसरा काम ये हुआ कि पेट्रोल डीजल पर ये तो एक लगा एक्साइज टैक्स और फिर स्टेट्स के द्वारा लगा वैट। कह रहे इन दोनों में जो कटौती आई है ना, कटौती, कटौती, ये कटौती कोई बुरा असर नहीं डालने वाली है, बुरा असर नहीं डालने वाली है। तो पहला काम है दावा है, दूसरा काम है कटौती करने वाली, और काम है बुरा असर नहीं डालेगी। इतना पकड़ लिया, अब सेंटेंस बना लो। भाई दावा है, द क्लेम, दावे को इंग्लिश में बोलते हैं क्लेम। कोई हाई फाई अंग्रेजी यूज़ नहीं कर रहा हूँ मैं, थोड़ा बहुत समझते होगे, दावा को बोलते हैं क्लेम। नहीं समझते हो तो आज याद कर लो, अगली बार ये वर्ड आए तो आपको पता होना चाहिए। दावा मतलब क्लेम। द क्लेम इज, बस दावा है, द क्लेम इज। अच्छा भाई किसका दावा है? सरकार का है। क्लेम किसका है? सरकार का, तो यहाँ लगा दो द क्लेम ऑफ सरकार।
सरकार को बोलते हैं इंग्लिश में गवर्नमेंट, यहाँ लिख दो गवर्नमेंट। अब ये सरकार कोई खास सरकार है, ये ऐसे नहीं है मॉरिशस की सरकार, पाकिस्तान, बांग्लादेश, भूटान की सरकार की बात नहीं कर रहे, भारत देश की सरकार है तो जी को बड़ा कर दो। क्यों बड़ा कर दो? ये एक प्रॉपर नाउन की तरह ट्रीट की जाती है। और इसके आगे लगा दो the. The claim of the government is. अब देखो दावा क्या है, दावा है कि, की को इंग्लिश में बोलते हैं दैट, दैट. इतना मामला क्लियर। अब बाकी की बात बता दो पूरी। दावा यह है कि कटौती बुरा असर नहीं डालने वाली है, तो कटौती नहीं डालेगी बुरा असर। बस बन गया रेडी सेंटेंस। अब इसको इंग्लिश में बना दूंगा मैं। और असर किस पे नहीं डालेगी? सरकार के खजाने पे, सरकार के खजाने पे। तो पर के लिए यूज करते हैं ऑन द खजाना ऑफ द सरकार। अब सरकार तो आप समझ गए सर, गवर्नमेंट लिखते हैं तो गवर्नमेंट ही लिख दो। खजाने को इंग्लिश में बोलते हैं कॉफर्स। क्या बोलते हैं भाई? कॉफर्स। खजाने को क्या बोलते हैं? कॉफर्स। लिख लो यहाँ पे, नया वर्ड है शायद आपके लिए पहली बार सुन रहे हो, खजाना, खजाना, कॉफर्स। तो कटौती नहीं डालेगी बुरा असर on the coffers of the government. अब देखो कटौती के लिए सही वर्ड यूज करना है। सही वर्ड होता है इंग्लिश में कटौती के लिए कट। बुरा असर डालना, देखो असर को बोलते हैं इंपैक्ट, बुरे को बोलते हैं बैड। और जब भी इंपैक्ट को कहीं डालो तो इंसर्ट वर्ब मत यूज करें ना। सर डालने को इंसर्ट करना बोलते हैं तो इंसर्ट लिखा जाता हूँ, नहीं, बैड इंपैक्ट को आप इंसर्ट नहीं करते हो, आप करते हो मेक। और कट नहीं करेगी तो विल नॉट मेक, फ्यूचर की बात हो रही है ना, तो विल नॉट मेक. तो cut will not make bad impact on the coffers of the government. अब देखो बाकी के बचे हुए पीसीस को इसमें मैं जोड़ दूंगा, सेंटेंस रेडी हो जाएगा। देखो ये कट किस में आया है, ये कट आया है एक तो, अ, एक्साइज टैक्स में जो केंद्र सरकार के द्वारा लगाया गया है, और एक वैट में जो यूटीज और स्टेट्स के द्वारा लगाया जाता है। तो मैं लिख देता हूं कट, अब देखो में तो मतलब in, cut in the GST and the value added tax, value added tax, ठीक है, वैट बोलते हैं जिसको, वैल्यू एडेड टैक्स। हो गया मामला सेट। अब जीएसटी और वैल्यू एडेड टैक्स के लिए लगा दो। जीएसटी वो वाला है जो सरकार के द्वारा लगाए जाने वाला है, जीएसटी वो वाला है जो सरकार के द्वारा लगाया जाता है। जीएसटी मतलब एक्साइज टैक्स है ना, तो यहां लिख देता हूं विच इज लगाया जाता है by the central government, central government, comma लगा दो। विच वाला क्लोज हमेशा अपने पहले और अपने बाद में कोमा को लेगा, तो ये कोमा यहां भी नेसेसरी है और ये कोमा यहां भी नेसेसरी है। इतना समझ गए। लगाया जाने को बोला जाता है इंग्लिश में इंपोज करना या लेवी करना, तो विच इज इंपोज्ड या लेविड।
ठीक है, समझ गए ना? पैसिव बना रहा हूं, जिसको लगाया जाता है इंपोज या लेविड बाय द, यह है निकाल दो, बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट। दूसरी चीज, दूसरी चीज इसमें साहब ये है कि वैट को लगाया जाता है स्टेट्स और यूटी के द्वारा, तो इस पूरे को कॉपी कर लेता हूँ और वैट के बाजू में रख देता हूँ। यहाँ पे लगाया कोमा और यहाँ लिख दिया विच इज इम्पोज्ड या levied by the state governments, state governments and union territories. Again comma, comma मत भूल जाना, याद रखना ये कोमा का रूल सीधा सा है। अगर आप विच वाला क्लोज यूज कर रहे हो या हु वाला क्लोज यूज कर रहे हो, रिलेटिव क्लोज, उसके पहले और उसके बाद में कोमा जरूर लगाना, दैट वाले क्लोज में कोमा नहीं आता। तो सर ये आपका पूरा सेंटेंस रेडी है स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस से, कोई आर्ट हमने नहीं लगाई, पूरा मैंने जोड़ दिया है। अब एक बार इसको पढ़ता हूँ, फिर इसकी विंडो ड्रेसिंग करूंगा, इसको थोड़ा इंप्रूव करूंगा। The, the claim of the government is that cut in the GST which is imposed या levied by the central government and the value added tax which is imposed or levied by the state governments and UTs will not make bad impact on the coffers of the government. ये दोनों के दोनों जो कट हैं सरकार के खजा-, खजाने पे, सरकारी खजाने पे बुरा असर नहीं डालेंगे। अब इसको इंप्रूव कैसे करें? सबसे पहली चीज़, the claim of the government is, ये देख रहे हो थोड़ा सा अजीब सा सेंटेंस है, claim of the government is that, ये बोलने में आएगा। अगर लिखना है और दावे की बात करनी है तो एक छोटा सा फ्रेज याद कर लो, जहां दिखे वहां चिपकाया ना। The claim of the government is नहीं, ऐसा लिखो the government, the government, the government claims. सरकार ये दावा करती है। आप बोलो ना सरकार का ये दावा है, मैं इसको पता है क्या लिखना चाह रहा हूं, सरकार ये दावा करती है। अगर था होता तो सरकार ये दावा करती थी, क्लेम्ड, है ना। तो इस तरह से आप इसको इस वाला जो स्ट्रक्चर है वो ना बनाओ, बल्कि ऐसे बनाओ द गवर्नमेंट क्लेम्स। दूसरी चीज, कट के लिए एक अच्छा वर्ड है हमारे पास इंग्लिश में, रिडक्शन। जब भी आरबीआई सरकार कहीं पे कटौती करे, कट को यूज ना करें, रिडक्शन नाम के वर्ड को यूज करें, बेहतर वर्ड है। कट भी आएगा काम, रिडक्शन भी आ सकता है। तीसरी चीज, पार्टिसिपल, इसको पूरे को पार्टिसिपल में चेंज भी कर सकते हो। ये लिख रहे हो ना विच इज, इसमें से आप विच इज को निकाल दो और लिख दो इम्पोज या levied by the central government. वैसे ही यहां से भी विच इज को निकाल दो और लिख दो इम्पोज या levied by the state governments. तो पार्टिसिपल फ्रेज में चेंज कर दो रिलेटिव क्लोज को। Writing skills के कोर्स में पूरा मैंने स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस सिखाई हुई है, यहाँ पे ज़्यादा अंदर नहीं घुसूंगा, छोटा सा आपको शॉर्टकट मैंने बता दिया है ना, सब्जेक्ट वर्ब को निकाल दो। अच्छा चौथी चीज़, जब भी इंपैक्ट को आप मेक करें, आप उसको लीव भी कर सकते हैं, आप उसको लीव भी कर सकते हैं और आप उसको हैव भी कर सकते हैं। समझ गए ना? विल नॉट मेक, लीव या हैव, तीनों एक ही बात है इंपैक्ट के लिए। और इंपैक्ट के लिए अच्छे वर्ड्स हैं अपने पास, इफेक्ट और बेयरिंग।
अगर मैं इसको और बेहतर बनाना चाहता तो मेक एन इंपैक्ट ना लिखो, आप लिखो will have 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 bad bearing. देखा, थोड़ा सा एडवांस चले गए हम, है ना। Will have, will not have bad bearing on the coffers of the government. अब जो कॉफर्स ऑफ द गवर्नमेंट है, कॉफर्स ऑफ द गवर्नमेंट है, कॉफर्स ऑफ द गवर्नमेंट, इसके लिए एक फाइनेंशियल वर्ड है हमारे पास, आपका एग्जामिनर देखते खुश हो जाएगा अगर आपने यूज कर दिया उसको, एक्सचेकर। एक्सचेकर मतलब सरकारी खजाना। तो यहाँ पे on the coffers of the government क्यों लिखते हो, इस पे लिखो exchequer, on the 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 exchequer. E बड़ा करना, सरकार के, हमारी सरकार के खजाने की बात हो रही है, एक प्रॉपर नाउन की तरह इसको ट्रीट करवाना है। आ गया समझ में? अच्छा, बैड बेरिंग, बैड इफेक्ट सिर्फ एक इंपैक्ट है, तो will not have a bad bearing लिखो, यहाँ पे ए लिखो। और यहाँ पे जो आप कट लगा रहे हो या रिडक्शन लगा रहे हो, ये भी एक है, सिंगुलर है, रिडक्शंस नहीं है, प्लूरल नहीं है, तो इसके आगे भी ए को लगा के आ जाओ। अब ये सेंटेंस आपका टोटली हो गया ready. The government claims that a reduction in the GST imposed or levied by the central government and the value added tax imposed or levied by the state governments and UTs will not have a bad bearing on the exchequer. चलिए बढ़ेंगे नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ। इसी प्रोसेस को फॉलो करना है, सब कुछ आसान है। याद रखें ये जो प्रोसेस आपको बता रहा हूँ, टेक्निक, ये डेमो है अपने 100 आवर्स के कोर्स का। 100 घंटे का कोर्स है, ऐप पे चल रहा है राइटिंग का, बिल्कुल बेसिक से उसमें सिखाता हूँ एडवांस लेवल तक, उसी का ये डेमो आपको यहाँ पे मिल रहा है। ठीक है, कोर्स को एक्सेस कर सकते हैं वाई टी और English Tutor एप्लीकेशन से, एंड्रॉइड पे अवेलेबल है। ऊपर ही कोर्स रखा हुआ है, सिक्स डबल नाइन का कोर्स है, 100 आवर्स इसका ड्यूरेशन है, एक साल की वैलिडिटी है। वैसे अभी मिल रहा है आपको 499 में इस कोड को लगा के वाई टी टू हंड्रेड। कोर्सेज के दाम बढ़ेंगे, अभी जीएसटी जेब से दे रहा हूँ, नेक्स्ट मंथ से जीएसटी आपको पे करना है अपने कोर्सेज पे, है ना। SSC, बैंक सभी के कोर्स अवेलेबल हैं, 50 से 100 रुपये में सेवा कर रहे हैं आपकी, अफोर्डेबल प्राइसेस के अंदर आप फ़ायदा उठा सकते हो कोर्सेज का। कोई भी क्वेरी हो इस नंबर पे व्हाट्सअप कर दिया करो, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। एक चीज़ का ध्यान रखो, यही कोर्स अगर अनअकैडमी पे मैं सेल कर रहा होता या किसी भी ऐप पे, मैं किसी ऐप की बात नहीं कर रहा हूँ, तो 3000 का होता है, 4000 का होता, लेकिन आपको मिल रहा है 500-700 रुपये में। इसलिए मिल रहा है क्योंकि मैं चाहता हूँ एजुकेशन को अफोर्डेबल रखा जाए। ज़्यादा मेरे प्रॉफिट्स नहीं है, बहुत सारा पैसा टैक्सेस में चला जाता है, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस ही निकल रहे हैं आज के डेट में ऐप के, तो इसलिए मेरे पास कोई कस्टमर केयर स्टाफ नहीं है बहुत बड़ा। तो ये नंबर है, इस पर आप व्हाट्सअप कर दिया करो, फ़ोन करते हो उठाने के लिए स्टाफ अपने पास है ही नहीं, है ना। चलो, सरकार के इस दावे के पीछे का कारण कोविड नाइन्टीन महामारी की मार से उभरती हुई भारतीय अर्थव्यवस्था या इकॉनमी की नई रफ्तार है। बहुत सीधा सा सेंटेंस है, काम ढूंढ लो, काम क्या हुआ है कि दावे के पीछे का जो कारण है ना, दावे के पीछे का जो कारण है वो क्या है, अर्थव्यवस्था की नई रफ्तार। अगर मुझसे कोई पूछे क्या काम हुआ तो मैं बोलूँगा सर दावे के पीछे का जो कारण है वो अर्थव्यवस्था की नई रफ्तार है, बस यही काम इस सेंटेंस में हुआ है। तो मैं लिख देता हूँ दावे के पीछे का कारण। अब है को बोलते हैं इज, और क्या है? द रफ्तार, द रफ्तार ऑफ द इकॉनमी। अर्थव्यवस्था को इकॉनमी बोलते हैं, इतना तो आप समझते ही हो, है ना। द न्यू रफ्तार, नई रफ्तार है ना, तो द न्यू रफ्तार ऑफ द इकॉनमी। अगर इतना कर दिया तो सेंटेंस रेडी। अब देखो दावे को क्या बोलते हैं, अभी देखा आपने क्लेम, क्लेम बोलते हैं। क्लेम किसका है? सरकार का, तो claim of, of the government, इतना तो लिखना ही पड़ेगा। सरकार का क्लेम है ना, तो claim of the government. Of लगा दिया है, ऑफ के पहले भी नाउन, ऑफ के बाद में भी नाउन। सीधा सा काम करो, पहले वाले के आगे द रख दो। जब भी दो नाउन्स को ऑफ से जोड़ा जाता है तो पहले वाले नाउन के आगे द को, अ को या एन को लगाया जाता है। कोई भी डिटर्मिनर होना चाहिए, अगर नहीं लगा हुआ तो द जोड़ के आओगे अपने आप से। तो the claim of the government. अब देखो गवर्नमेंट का क्लेम किसके पीछे है, इस क्लेम के पीछे का कारण है ना। तो मैं क्या लिखता हूं, the claim of the government के आगे लिखता हूं, इस कारण वाले को आगे ले आता हूं, है ना। द कारण, द कारण behind, behind the claim of the government, ऐसे मुझे लिखना चाहिए, है ना। कारण को बोलते हैं रीजन। अब ये सेंटेंस रेडी हो गया। The reason behind the claim of the government is the new रफ्तार ऑफ द इकॉनमी। अब रफ्तार को क्या बोलते हैं इंग्लिश में? रफ्तार को बोलते हैं स्पीड। रफ्तार को क्या बोलते हैं? स्पीड। यहां लिख दो स्पीड, ठीक है, स्पीड ऑफ द इकॉनमी। अब ये इकॉनमी कौन सी है, यहाँ पे लास्ट में आप लगा दो, इकॉनमी जो है कोविड नाइन्टीन महामारी की मार से उभरती हुई। इकॉनमी के लिए पार्टिसिपल लगाना पड़ेगा, वो इकॉनमी जो उभर रही है, वो इकॉनमी जो रिकवर हो रही है। वर्ब की आईएनजी फॉर्म से बता दो रिकवरिंग। रिकवरिंग किससे हो रही है भाई? रिकवरी के बाद में हमेशा फ्रॉम लगा के बताया करो जिस भी चीज़ से आप रिकवर कर रहे हो। रिकवरिंग फ्रॉम द मार of the Covid, Covid, Covid nineteen pandemic. अब ये सेंटेंस आपका रेडी। एक बार इसको पढ़ लूं फिर देख लेता हूं कोई गलती है तो उसको दूर कर देंगे। The reason behind the claim of the government is the new speed of the economy recovering from the मार of the Covid nineteen pandemic. मार को इंग्लिश में बोलते हैं हिट। क्या बोलते हैं? Hit. Hit of the Covid nineteen pandemic. अब आप इसको जितना इंप्रूव करना चाहो करते जाओ। मोटा मोटा सेंटेंस रेडी हो गया है। ये लास्ट वाला पूरा पार्टिसिपल फ्रेज है। सरकार वो वाली है, इकॉनमी वो वाली है जो कोविड की मार से, हिट से उभर रही है। इकोनॉमी को मॉडिफाई करने के लिए वर्ब की आईएनजी फॉर्म से पूरा पार्टिसिपल फ्रेज लगाया गया है। इसके आगे कभी भी कॉमा नहीं आएगा क्योंकि ये सिंगल वर्ड पार्टिसिपल है। इकोनॉमी कौन सी जो रिकवर कर रही है, सिंगल वर्ड जो है इस इकोनॉमी को मॉडिफाई कर रहा है ना, इसलिए इसके आगे कभी भी कॉमा नहीं आएगा। अब देखो इसमें जो चेंज करने वाली चीज़ें हैं, पहली चीज़ क्या हो सकती है, रीजन को लिख दो रैशनल।
रीजन का एडवांस फॉर्म होता है रैशनल, समझ गए ना? रीजन भी ठीक है, अच्छा वर्ड यूज करना है तो क्या यूज करोगे? रैशनल, याद रहेगा हमेशा। दूसरी चीज, रफ्तार के लिए अच्छा वर्ड है अपने पास, स्पीड की जगह पेस। और एक और अच्छा वर्ड है मोमेंटम। अगर कोई चीज रफ्तार पकड़ रही है ना, स्पीड पकड़ रही है ना, तो आप बोल दो भाई पेस जो है वो पिकअप कर रही है या मोमेंटम को गेन कर रही है। आगे लिख दो मोमेंटम ऑफ द इकोनॉमी की जगह लिख दो momentum gained by, gained by, gained by the economy. वो वाली रफ्तार जो गेन कर रही है, जो पा रही है हमारी इकोनॉमी। और गेन की जगह आप ये भी लिख सकते हो picked up by, picked, picked up by. जब भी कोई चीज रफ्तार पकड़ती है तो आप उसको पिकअप नाम की फ्रेजल वर्ब से बताते हो। The car has picked up the speed, the train has picked up the pace, है ना। चीजों को ऊपर लाना, किसी रफ्तार को पकड़ना। अब ये सेंटेंस और प्यारा लग रहा है। The rationale behind the claim of the government is the new pace या momentum picked up the by by the Indian economy, Indian economy, Indian economy recovering from the hit of the COVID nineteen pandemic. Hit की जगह यहाँ पे स्ट्राइक भी लगा सकते हो और इसकी जगह यहाँ पे ब्लो भी लगा सकते हो। हिट, स्ट्राइक, ब्लो, तीनों का मतलब होता है मार, किसी चीज का वार। चलिए बढ़े नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ, आ जाओ, इसी प्रोसेस को फॉलो करेंगे। फिर आपको एक क्विज का सेंटेंस भी दे रहा हूँ, आपको वहां पे खुद से उस सेंटेंस को बनाने की कोशिश करनी है। ये सेंटेंस एडवांस्ड है, अगर आपसे नहीं बने तो दिल छोटा मत करना। सूत्रों का ये कहना है, सुना होगा ना आपने बहुत बार, सूत्रों का ये कहना है, क्या कहना है भाई, कि 2021 अक्टूबर के जीएसटी कलेक्शन के आंकड़ों ने ये साफ कर दिया है कि अब वक्त आ गया है। अच्छा भाई किसका, कि सरकार वो करे जो महंगाई से लड़ते हुए लोगों को जरूरी राहत पहुंचाए। और वो काम क्या है, ईंधन के दामों में कटौती, फ्यूल के प्राइसेस में रिडक्शन। अजीब सा सेंटेंस है, लेकिन आते हैं ऐसे सेंटेंस बनाने के लिए। अब देखो कैसे बनाया जाएगा। सूत्रों का यह कहना है, सूत्र को इंग्लिश से बोलते हैं सोर्स, ठीक है। तो इट इज, इट इज कहना है ऑफ द सोर्सेस, बस इतना तो लिखना था। इट इज कहना है ऑफ द सोर्सेस। अब देखो इंग्लिश में इसको कैसे लिखा जाए, सोर्सेज कुछ कहेंगे तो है नहीं, यहाँ पे सेइंग तो लिख नहीं सकता, it is saying of the sources, है ना, ये उनकी कहानी है, ये उनका कहना है, ऐसा तो लिख नहीं सकता। इसको इंग्लिश में सीधा सा आसान सा लिखा जाता है according, according to the sources. अगर जब भी लिखा हुआ मिल जाए ना या लिखना हो आपको सूत्रों का यह कहना है, तो इंग्लिश में उसको बोलो या लिखो अकॉर्डिंग टू द सोर्सेस। अब बता दो वो क्या कहना है। कहना ये है, ये पूरा काम यहाँ पे ढूंढ लो। अक्टूबर 2021 के जीएसटी कलेक्शन के आंकड़ों ने ये साफ कर दिया है। तो आंकड़ों ने ये साफ काम ये हुआ है कि आंकड़ों ने साफ कर दिया है, कर दिया है। दूसरा काम क्या हुआ है? अब वक्त आ गया है, तो वक्त, वक्त आ गया है। तीसरा काम क्या है? सरकार वो करे, सरकार वो करे। और चौथा काम क्या है? जो, जो लोगों को राहत पहुंचाए, राहत को पहुंचाए। चार चार काम हुए हैं इसमें। थोड़ा बता रहा हूँ ना, एडवांस है, लेकिन आप काम और बंदा पकड़ते जाओ जिसने जो काम को किया है। तो आंकड़ों ने साफ कर दिया है, वक्त खुद चल के आ गया है, सरकार वो करे और जो राहत पहुंचाए। चार काम हुए हैं। पहले पकड़ लो इसको, आंकड़ों ने साफ कर दिया है। तो आंकड़ों ने, आंकड़ों ने हैज मेड इट क्लियर. साफ करना मतलब किसी चीज़ को क्लियर करना, मेक समथिंग क्लियर मतलब किसी चीज़ को साफ करना। इतना समझते हो? आंकड़े को बोलते हैं अपने इंग्लिश में नंबर्स। अब देखो आंकड़े किसके हैं, 2021 अक्टूबर के जीएसटी कलेक्शन के। Numbers of the GST collection for October 2021। और ने को निकाल दो, हैज मेड इट क्लियर। अब आंकड़ों के नंबर के हिसाब से हैव लगाओ, हैज की जगह हैव आएगा। तो numbers of the GST collection for October 2021 have made it clear. Numbers के आगे द लगा देना, क्यों लगा देना? क्योंकि नंबर्स के बाद में ऑफ आ रहा है। जब भी दो नाउन ऑफ से मिल जाए, पहले वाले नाउन के आगे द आना चाहिए, या ए, ए या एन या द, कोई भी आर्टिकल आना चाहिए। तो the numbers of GST collection for the four October 2021 have made it clear. अब देखो क्या साफ कर दिया है कि वो ये दैट लगा दो इसके बाद, दैट, दैट ये है कि अब वक्त आ गया है, now the time has come. अब वक्त आ गया है, now the time has come. बिल्कुल सिंपल इंग्लिश है ये। अच्छा, किस चीज़ का कम वक्त आ गया? दैट सरकार वो करे, सरकार यानी कि the government, government do that, सरकार वो करे, गवर्नमेंट डू दैट। अच्छा क्या करे? जो महँगाई से लड़ते हुए लोगों को राहत पहुंचाए, विच, विच गिव राहत टू पीपल लड़ते हुए फ्रॉम, फ्रॉम महँगाई। मैं एकदम देसी भाषा बना रहा हूँ, अभी इसमें गलतियाँ हैं, दूर करेंगे। पहले समझ, समझाना चाह रहा हूँ मैं दिमाग कैसे प्रोसेस करेगा इस सेंटेंस को। बेसिक सा खाका बन जाए, फिर इसमें अपनी चीज़ों को ऐड कर देंगे। अब देख लेते हैं थोड़ा सा इसको, है ना। The government do that which people, which give राहत टू पीपल लड़ते हुए फ्रॉम महँगाई। देखो गिव राहत को क्या बोलते हैं इंग्लिश में? राहत को बोलते हैं रिलीफ, रिलीफ। और पीपल वो है जो लड़ते हुए हैं महँगाई से। यहाँ पे पार्टिसिपल यूज कर लो, पीपल के बारे में वर्ब के आईएनजी फॉर्म से बता दो। पार्टिसिपल का यही काम होता है। लड़ने को बोलते हैं फाइट करना, लड़ते हुए पीपल मतलब फाइटिंग। और फाइट के बाद में कोई वर्ब, कोई प्रेपोजिशन मत लगाओ, सीधे बता दो जिसे लड़ रहे हैं। फाइटिंग विद महँगाई है ना, फाइटिंग महँगाई, महँगाई को बोलते हैं इन्फ्लेशन, या इसको बोलते हैं प्राइस हाइक।
महँगाई या इन्फ्लेशन या price hike. The government do that which give relief to people fighting inflation या प्राइस हाइक। अब इस पूरे को जोड़ देता हूँ, जैसे ही जोड़ूँगा बाकी की चीज़ें साफ हो जाएँगी, जो गलतियाँ उनको दूर कर डालेंगे, है ना। अब ये पूरा मैंने दिया है जोड़, है ना। अब इसमें से निकाल देते हैं गलतियाँ और फिर थोड़ी सी कर देंगे विंडो ड्रेसिंग। पहले पढ़ लो, according to the sources the numbers of GST collection for October 2021 have made it clear. इतना तक तो ठीक लग रहा है। मेड क्लियर क्या किया, that now the time has come that the government do that which give relief to people fighting inflation. देखो सबसे पहली चीज गवर्नमेंट के लिए यहाँ पे लिख दो डज, दैट तो गलत है, गवर्नमेंट तो सिंगुलर है, डू तो आ ही नहीं सकता। और आप जब भी ये स्ट्रक्चर बनाओ, वो जो, वो जो, वो जो, समझ रहे हो इंग्लिश में, वो करो जो ऐसा हो, है ना, वो चाहिए जो ऐसा है। जब उस चीज़ का नाम आपको ना दिया हो तब ना तो दैट को यूज़ करना है ना विच को यूज़ करना है, इसकी जगह रिलेटिव प्रोनाउन यूज़ होता है व्हाट। समझ गए मेरी बात को? तो that the government does what, अब देखो व्हाट के साथ में हमेशा सिंगुलर फॉर्म, सिंगुलर वर्ब को यूज करें, gives relief to people fighting inflation या प्राइस हाइक। समझ गए ना? वो जो जब भी स्ट्रक्चर आपको मिल जाए, वो जो जब भी स्ट्रक्चर आपको मिल जाए, आप यूज किसको करेंगे, व्हाट को। जैसे उसने मुझे वो बताया जो मुझे जानना था, she told, told me what I wanted to know. क्या बताया हमें नहीं पता, सच था झूठ था हमें नहीं पता, कहानी थी, गाना था, फैक्ट था, कुछ नहीं पता। शी टोल्ड मी वो जो what I wanted to know. Writing skills में कल ही किया हमने टॉपिक है ना, व्हाट को कैसे यूज करना है, तो आपको थोड़ी सी एक हिंट मैं दे रहा हूँ। तो the time has come that government does what gives relief to the people fighting inflation. People का आगे द लगा देना क्योंकि अब एडजेक्टिव क्लोज आ चुका है, वो वाले लोग खास हैं, द लगा के बताओ। एक एडवांस स्ट्रक्चर और यूज कर सकते हो इसमें, जब भी ऐसा लिखा हो वक्त आ गया है, नोट कर लेना, वक्त आ गया है, इसको इंग्लिश में बोलते हैं इट इज टाइम। और इसके बाद में दैट लगा के हमेशा वर्ब की सेकंड फॉर्म को यूज करते हैं जो कि होती है पास्ट, पास्ट सब्जंक्टिव मूड। इसका मतलब ये होता है एक काम है जो बहुत पहले कर लेना चाहिए था, अभी तक नहीं किया है। आप लेट हो रहे हो, आपने अपने भाई को बोला बहुत लेट हो गया यार, चलना चाहिए, वक्त आ गया, चलना चाहिए। कहने का मतलब है अब तक तो हमें निकल जाना चाहिए था। तो मैं बोलूँगा it is time, it is time that we went. Verb की सेकंड फॉर्म, गो की सेकंड फॉर्म वेंट। तो यहाँ भी लगा दो भाई साहब, क्या गलती है यहाँ पे, clear that now the time has come नहीं, इसकी जगह लिखो इट इज, इज टाइम, और दैट के बाद में जो गवर्नमेंट लगा है इसकी वर्ब लगा दो डज की जगह पे डिड. बनाना प्यारा, ऐसे स्ट्रक्चर्स को आपको यूज करना है। अब एक चीज और देख लेना इसमें, नंबर्स को और अच्छा वर्ड यूज करना है तो लिखो यहाँ पे फिगर्स। नंबर्स भी ठीक है, फिगर भी ठीक है, फिगर मतलब आंकड़ा। और जब भी मंथ लिखें, कोई भी महीना लिखें, उसके पहले लिख दें हमेशा the month of. समझ गए ना? फॉर अक्टूबर 21 इसकी जगह लिखो for the month of October 21। ये राइटिंग की ट्रिक्स होती हैं अपनी राइटिंग को एम्फेटिक बनाने के लिए और अच्छा बनाने के लिए। लास्ट में वो काम है ईंधन के दामों में कटौती, तो यहाँ लिख दो कटौती, आ, कटौती को बोलते हैं reduction, reduction, reduction in the, in the prices of ईंधन यानी कि फ्यूल। रिडक्शन की जगह आगे ए लगा दो क्योंकि यहाँ पे एक रिडक्शन की बात हो रही है, सिंगुलर रिडक्शन है, a reduction in the prices of fuel. Clear हो गया इतना? ये भाई साहब आपका सेंटेंस है रेडी। ये नीचे नोट कर लेना, पास्ट सब्जेक्टिव मूड है ना। According to the sources the figures of GST collection for the month of October 2021 have made it clear that it is time that the government did what gives relief to the people fighting inflation, a reduction in the prices of fuel. ये बता रहा है सरकार को ये काम करना चाहिए था। रिलीफ ये है जो जरूरी है, लोगों को जरूरी राहत मिले तो जरूरी के लिए लिख दो मच नीडेड, बहुत ज़्यादा जरूरी। नीडेड मतलब जरूरी, मच नीडेड मतलब बहुत ज़्यादा जरूरी। रिलीफ के लिए एक अच्छा वर्ड है सकर। देखो कितना प्यारा सेंटेंस बन गया। चलो यहीं पर रैप अप करेंगे आज के सेशन को। अब आपका काम हो जाएगा शुरू। जो सीखा है इसको यहाँ पे बनाओ। इस सेंटेंस को मैं आपके सामने रख रहा हूँ हिंदी में, नीचे रखी हुई है एसएमएस वाली हिंदी। इसी के साथ साथ, इसी के साथ साथ लिख लेना है ना, इसी के साथ साथ इस साल का दिवाली का त्यौहार पूरी इंडस्ट्री के लिए रिकॉर्ड ब्रेकिंग घरेलू बिक्री और एक्सपोर्ट्स को लाया है, जिसका नतीजा सरकारी खजाने के लिए बढ़ी हुई टैक्स की आमदनी होने वाली है। समझ गए ना? इस सेंटेंस में जब आप यूज़ करोगे इसी के साथ साथ, तो उसके लिए वोकैब यूज़ करनी है आपको बिसाइड्स, अपार्ट फ्रॉम दैट या मोर ओवर या फिर on the top of that. समझ रहे हो? चारों में से कोई भी फ्रेज यूज़ कर सकते हो इसी के साथ साथ। आप भी बनाओ, मैं भी बनाता हूँ, कमेंट्स में डालता हूँ। फर्स्ट कमेंट से आप अपना वाला मेरे साथ मैच करना है ना। लिखोगे नहीं तो हार है, नहीं लिखोगे तो नहीं सीख पाओगे। लिख करके मैं आपको ये चीज़ दे सकता हूँ, लिखना तो पड़ेगा। आज शुरू करो, आज से दस साल बाद शुरू करो, सीखने के लिए ज़िंदगी में कभी ना कभी लिखना पड़ेगा। शुरू कर दो आज से ही, है ना। मैच कर लेना मेरे वाले से। कोर्स रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो, डेडिकेशन हो मन में कोर्स को ज्वाइन करने की, ऐप को डाउनलोड कर लेना। ये नंबर है व्हाट्सअप, इस पर आप मुझे मैसेज कर देना। क्वेरी हो, सवाल जवाब हो, मैं फ्री होकर के आता हूँ या मेरी टीम का एक बंदा है वो आता है, आपको रिप्लाई दे देता है। अंटिल देन हाथ जोड़ के साइनिंग आउट।